भागलपुर में अवैध बालू खनन को लेकर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए 12 ट्रैक्टर और एक हाईवा के साथ 13 लोगों को गिरफ्तार किया है। विधि व्यवस्था डीएसपी कुमार गौरव ने वज्र टीम के साथ रात दो बजे से जगदीशपुर थाना क्षेत्र के सलीमपुर, लोदीपुर थाना क्षेत्र के बाईपास और सबौर थाना क्षेत्रों के अवैध बालू खनन को लेकर बड़ी कार्रवाई करते हुए अवैध बालू लदे बारह ट्रैक्टर और एक हाईवा को जब्त किया है। साथ ही पुलिस ने तेरह लोगों को अवैध बालू खनन के आरोप में गिरफ्तार किया है। वहीं विधि व्यवस्था डीएसपी डॉक्टर कुमार गौरव ने बताया कि एसएसपी के निर्देश पर कार्रवाई की गई है। पिछली बार भी डीएसपी कुमार गौरव जब कजरेली थाना में प्रशिक्षु डीएसपी बतौर थाना अध्यक्ष के रूप में कार्यरत थे तो भी बालू माफिया के बीच कड़ी कार्रवाई की थी, जिससे बालू माफियाओं के बीच हड़कंप मचा हुआ था। और आज अहले सुबह अवैध बालू खनन को लेकर कार्रवाई करते हुए तेरह लोगों को अवैध बालू लदे बारह ट्रैक्टर और हावा के साथ गिरफ्तार किया। वहीं डीएसपी ने बताया कि अवैध बालू लदे जब्त ट्रैक्टर और गाड़ी मालिक के खिलाफ माइनिंग इंस्पेक्टर को बुलाकर एफआईआर दर्ज करने का निर्देश दिया है।
माइनिंग की शिकायत मिल रही थी तो कल रात में एसडीपीओ लॉ एंड ऑर्डर के नेतृत्व में लोदीपुर थाना और जगदीशपुर थाना, इन दोनों थाना क्षेत्रों में अभियान चलाया गया, जिसमें कुल 12 ट्रैक्टर, एक हाईवा इलीगल माइनिंग करते हुए जब्त किए गए हैं। इसके अलावा तेरह लोगों की गिरफ्तारी की गई है और आगे भी इस तरह की कार्रवाई जारी रहेगी। जहाँ जहाँ भी अवैध माइनिंग की शिकायत मिलेगी, वहाँ पर इसी तरह का अभियान चलाकर कार्रवाई की जाएगी।